हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज हम जानेंगे IPL 2024 के शेड्यूल के बारे में। IPL 2024 की शुरुआत 22 मार्च से शुरू होने जा रही है। कुल 17 दिनों के दौरान 21 मैच होंगे। ये 21 मैच 10 शहरों में खेले जाएँगे। IPL 2024 का पहला मैच महेंद्र सिंह धोनी की चेन्नई सुपर किंग और फाफ डु प्लेसिस की रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के बीच 22 मार्च को रात आठ बजे से होगा। ये उद्घाटन मुकाबला चेन्नई के एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में खेला जाएगा। जारी शेड्यूल के मुताबिक क्रिकेट फैंस को 17 दिनों के दौरान कुल चार डबल हेडर देखने को मिलेंगे। डबल हेडर मतलब एक दिन में दो मैच खेले जाएँगे। शाम के मुकाबले सात बजकर तीस मिनट से, जबकि दोपहर के मैच तीन बजकर तीस मिनट से खेले जाएँगे। शुरुआती सत्रह दिनों के दौरान royal challengers Bangalore, Delhi Capitals और गुजरात टाइटंस की टीम सबसे ज़्यादा पाँच पाँच मैच खेलेगी। वहीं चेन्नई super king, Sunrisers Hyderabad, Mumbai Indians, Rajasthan Royals, Lucknow super Giants और पंजाब किंग्स को चार चार मैच खेलने को मिलेंगे, जबकि कोलकाता नाइट राइडर्स सिर्फ़ तीन मैच ही खेलेगी। इस शेड्यूल की खास बात यह है कि ऋषभ पंत की दिल्ली कैपिटल्स अपने शुरुआती घरेलू मुकाबले विशाखापट्टनम में खेलेगी। वहीं बाकी टीमों के घरेलू मैच उनके होम ग्राउंड पर होने वाले हैं। शायद लोकसभा चुनाव के चलते दिल्ली में मुकाबले नहीं रखे गए हैं। वहीं बीसीसीआई की ओर से बताया गया है कि बाकी के आईपीएल के मैच का शेड्यूल आम चुनाव तारीखों के ऐलान के बाद जारी किया जाएगा। बयान में कहा गया, बीसीसीआई भारत की आगामी लोकसभा चुनाव से संबंधित सभी आवश्यक प्रोटोकॉल और निर्देशकों का पालन करते हुए सरकार और सुरक्षा एजेंसियों के साथ मिलकर काम करेगी। अठारहवीं लोकसभा चुनाव की घोषणा हो जाने के बाद बोर्ड 21 मैचों के लिए जारी कार्यक्रम से संबंधित किसी भी मुद्दे की समीक्षा करेगी और उसका समाधान करेगी। इसके बाद बीसीसीआई मतदान की तारीखों का ध्यान में रखते हुए आगे के सीज़न के कार्यक्रम को जगहों के लिए अधिकारियों के साथ मिलकर काम करेंगे। IPL 2024 भी आईपीएल के 2023 के सीज़न की तरह होगा। तो दोस्तों, आपको आईपीएल की जानकारी जानकर कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही अपडेट्स जानने के लिए। अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। धन्यवाद।